tulsi mahatmya. tulsi mahatmya के विषय में स्वयं महादेव बताते हैं। इसका उल्लेख जो है Padam puran के इसमें Susthi Khand है और उसी Susthi Khand के अंदर चैप्टर 43 है, जिसमें तीन विषयों में बताया गया है उस चैप्टर में। पहला, रुद्राक्ष की उत्पत्ति के बारे में बताया गया है। दूसरा, आंवले का फल का जो महिमा है उसके बारे में बताया गया है, जो भगवान विष्णु को बड़े अधिक प्रिय है। तीसरा, tulsi के महात्म्य के विषय में बताया गया है। तो आज जो है हम सिर्फ tulsi mahatmya सुनेंगे, जिसका वर्णन स्वयं महादेव कर रहे हैं अपने पुत्र को। तो यहाँ कार्तिकेय जी अपने पिता से प्रश्न पूछते हैं, कहते हैं कि हे प्रभु, आपने रुद्राक्ष की उत्पत्ति के बारे में, उसके फलों के विषय में मुझे बता दिया, यहाँ तक कि आपने आंवले की महिमा के विषय में मुझे बता दिया। हे प्रभु, अब मैं ये सुनना चाहता हूं कि ऐसा कौन सा वृक्ष है जिसके पत्ते और फूल जो है सबको मोक्ष प्रदान करते हैं। तो इस प्रकार से कार्तिकेय जी प्रश्न पूछते हैं और महादेव जो है उसके उत्तर देते हैं। अब यहाँ पर महादेव जो है बहुत सारे पॉइंट्स बताते हैं, तो मैं आपको हर एक पॉइंट नंबर वाइज बताते जाता हूँ और कुछ पॉइंट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक सुनिएगा उसे। तो महादेव अपने पुत्र को कहते हैं कि हे बेटा, सब प्रकार के पत्ते और पुष्प जो है tulsi सर्वश्रेष्ठ मानी गई है, वो परम मंगलमयी भी है, समस्त कामनाओं को पूर्ण करती है, शुद्ध भी है, श्री विष्णु को अत्यंत प्रिय है और उसे वैष्णवी भी कहा जाता है, और वह संपूर्ण लोक में श्रेष्ठ भी है, शुभ भी है तथा भोग और मोक्ष प्रदान करने वाली ऐसी tulsi है। फिर दूसरे पॉइंट में महादेव कहते हैं, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, महादेव कहते हैं जैसे भगवान विष्णु को लक्ष्मी और मैं बहुत ही अधिक प्रिय हूँ, उसी प्रकार tulsi देवी भी परम प्रिय है भगवान को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि महादेव खुद बता रहे हैं कि लक्ष्मी के साथ मैं जो हूँ, यानी महादेव जो है वो भी प्रिय है, लेकिन उसके साथ जो tulsi जो है वो भी प्रिय है। और आगे कहते हैं कि इसके अलावा, हम तीनों के अलावा मुझे चौथा कोई जान नहीं पड़ता है। ये महादेव का कहना है Padam puran में। अब महादेव तीसरा पॉइंट कहते हैं, जिसने tulsi दल के द्वारा पूर्ण श्रद्धा के साथ अगर प्रतिदिन भगवान विष्णु को पूजन किया हो, उसने दान, होम, यज्ञ, व्रत ये सब संपूर्ण कर लिए। ये महादेव कह रहे हैं। फिर चौथा पॉइंट महादेव कहते हैं, जैसे गंगा मुक्ति प्रदान करने वाली है, उसी प्रकार tulsi भी कल्याण करने वाली है।
तो यहाँ पांचवा पॉइंट जो है बड़ा ही महत्वपूर्ण है। महादेव कहते हैं कि यदि मंजरी युक्त tulsi पत्रों के द्वारा अगर भगवान विष्णु की पूजा की जाए तो उसका पुण्य फल का वर्णन वर्णन करना असंभव है। कौन करे? स्वयं महादेव करे। फिर छठे पॉइंट में महादेव कहते हैं जहाँ tulsi का वन है वही भगवान विष्णु जो है स्थापित रहते हैं तथा ब्रह्मा लक्ष्मी भी उस वहां पर विराजमान हो जाते हैं। कौन करें? स्वयं महादेव बता रहे हैं कि जहां पर tulsi का वन अगर हो तो भगवान वहां पर ही रहना पसंद करते हैं और ब्रह्मा और लक्ष्मी जैसे भी देवी देवता जो है वो उसी स्थान में आ भी जाते हैं। फिर सातवें पॉइंट में कहते हैं कि हे पुत्र, प्रेत, पिशाच, कुष्मांड, ब्राह्म रक्षक, भूत और दैत्य ये सब tulsi के वृक्ष से दूर ही भागते हैं। अगर किसी को इन लोगों में से अगर किसी को दूर भगाना है तो केवल हमको क्या करना है? tulsi लगाना है। फिर महादेव आठवां पॉइंट में कहते हैं, अब यहाँ पर आगे आठवें पॉइंट में महादेव बता रहे कि अगर किसी ने tulsi का बगीचा बना के रखा है तो उसका लाभ क्या है। तो महादेव कहते हैं आठवें पॉइंट में, जिसने भगवान की पूजा के लिए पृथ्वी पर tulsi का बगीचा लगा रखा है उसने उत्तम दक्षिणाओं से युक्त जो सौ यज्ञों का अनुष्ठान पूर्ण कर लिया है। मतलब केवल जो आपके घर में जो बगी छोटा सा जगह हो, अगर बगीचा ऐसा अगर आप बना रहे तो आपको बैठे बैठे ऐसे बड़े बड़े यज्ञ का जो है फल प्राप्त हो जाता है। अब नौ पॉइंट में महादेव कहते हैं, अगर किसी ने कलयुग में tulsi का पूजन किया हो, कीर्तन किया हो, ध्यान किया हो या tulsi रोपण किया हो, यानी tulsi लगाया हो और उसे धारण किया हो, अर्थात का प्रसाद आता है उसमें tulsi होता है, अगर किसी ने वो धारण किया हो तो वो पापों को जला देती है और स्वर्ग और मोक्ष को प्रदान करती है। सिर्फ इतना करने से tulsi महारानी जो है स्वर्ग की ओर जो है लेके चली जाती है। यहाँ महादेव बता रहे हैं। यहाँ दसवां पॉइंट में महादेव बताते हैं, अगर कोई tulsi के विषय में बता रहा हो या दूसरों को उपदेश दे रहा हो और उसे खुद भी अनुसरण कर रहा हो, ऐसा व्यक्ति भगवान लक्ष्मीपति के परम धाम को प्राप्त हो जाता है। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर भगवान विष्णु को प्रसन्न करना है तो केवल इतना करने से ही वो जो है भगवान लक्ष्मीपति के यहाँ पहुंच जाएगा। कौन बता रहे? स्वयं महादेव यहाँ बता रहे हैं दसवां पॉइंट में। और यही और ग्यारहवां पॉइंट बड़ा महत्वपूर्ण है, महादेव अपने बारे में बता रहे हैं। महादेव कहते हैं जो वस्तु भगवान विष्णु को प्रिय जान पड़ती है वो मुझे भी अत्यंत प्रिय है। कौन बता रहे? स्वयं महादेव बोल रहे कि बता रहे हैं कि देखिए अभी आप, तो यहाँ पर अगर कोई शिव भक्त है उसे जान लेना चाहिए कि महादेव को क्या प्रिय है, यानी जो विष्णु को प्रिय है वो ही महादेव को वही प्रिय है। ये स्वयं महादेव बता रहे हैं उस श्लोक में। फिर बारहवां पॉइंट में महादेव कहते हैं जिसने tulsi की सेवा की है उसने गुरु, ब्राह्मण, देवता, तीर्थ सबका भली भांति सेवन कर लिया है।
केवल तुलसी के पूजन करने से ये सारे चीजें है प्राप्त हो जाता है, ये महादेव बता रहे। और अपने पुत्र को कहते हैं कि हे पुत्र, इसीलिए तुम भी तुलसी का सेवन करो। ये बड़ा ही महत्वपूर्ण है। पिता जो है, महादेव जो है, अपने पुत्र को ये आदेश दे रहे हैं, ये बता रहे हैं कि हे पुत्र, तुम भी तुलसी का सेवन करो। ये जो है ये तेरहवां पॉइंट है जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। फोर्टीन पॉइंट में महादेव फिर कहते हैं, तुलसी के एक पत्र से श्री हरि की पूजा करके मनुष्य वैष्णव तत्वों को प्राप्त कर लेता है, तो उसके लिए ये शास्त्र विस्तार की क्या आवश्यकता है। तो पंद्रहवां पॉइंट में महादेव कहते हैं अपने पुत्र को, हे पुत्र, कोमल तुलसी दलों के द्वारा प्रत्येक दिन श्री हरि की अगर पूजा की जाए, सैकड़ों और हजारों पीढ़ियों को पवित्र कर सकता है। यहाँ महादेव बता रहे हैं, अगर आपके पीढ़ी पीढ़ी अगर किसी कारण से अगर पाप में इसमें है तो वो सबको जो है उसका उद्धार कर सकता है, केवल तुलसी को प्रसन्न करके, विष्णु को जो है अर्पण करके। सोलहवां पॉइंट और सत्रहवां पॉइंट जरा इंपॉर्टेंट है, ध्यानपूर्वक सुनिए। महादेव कह रहे हैं, हे पुत्र, हे तात, ये मैंने तुमसे तुलसी के प्रधान प्रधान गुण बतलाए हैं। संपूर्ण गुणों का वर्णन तो बहुत ही समय लगने पर भी नहीं हो सकता है। ये कौन बता रहे? स्वयं महादेव बता रहे हैं तुलसी के वर्णन करते हुए कि ऊपर ऊपर ही मैंने अभी तक आपको बताया है, पूरा विस्तार करने का तो समय ही नहीं हो पाएगा। तो ऐसा बाकी पॉइंट्स भी है जिसमें महादेव बहुत अच्छा और बता रहे हैं। तो महादेव आगे कहते हैं कि जो तुलसी के महात्मा को जो मैंने बताया है, अगर किसी को बताता है या सुनता है, वो दोनों ही व्यक्ति जो है उसके पुण्य जो है बहुत ही बढ़ जाते हैं। ये महादेव बता रहे हैं अंत में। तो इसके लिए तुलसी को, तो यहाँ महादेव बता रहे हैं कि तुलसी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भगवान की पूजा करनी चाहिए, बगीचा लगाना चाहिए, जिससे आपका पुण्य जो है बहुत ही धीरे धीरे अच्छी तरीके से बढ़ जाता है। तुलसी महात्मा की जय, हर हर महादेव, जय श्री शंभु।